नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study For UPSC PCS channel में स्वागत है। आज तारीख है 15 नवंबर 2023 ईस्वी और आज का न्यूज़पेपर और आर्टिकल discussion का वीडियो होगा ये। कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके पीटी और मेंस के रिगार्डिंग, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखा कीजिए हमेशा, जिससे क्या होता है कि कम से कम जो चल रहा है दीन दुनिया में उसको आप कवर कर पाएंगे। इसके साथ साथ जो लोग 70 BPSC की तैयारी शुरू कर रहे हैं या 69 BPSC का मेंस टारगेट कर रहे हैं, अगले महीने जिनका एग्जाम है, मैं उनको एक चीज़ बता देता हूँ। देखिए, एक चीज़ का ध्यान में रखिएगा, BPSC का सिलेबस जो है वो काफ़ी ज़्यादा डायनेमिक है। आपको देखने में वो छोटा जले ही, भले ही लगेगा, लेकिन वो बहुत ज़्यादा विशाल है। उसमें दो चीज़ें लिखी हुई हैं, एक है भारतीय संस्कृति, जिसके तहत आपको पूरा इंडियन कल्चर पढ़ना पड़ता है, उसमें कहीं से भी कुछ पूछ सकता है। दूसरा लिखा है समसामयिकी, जिसमें देश और विदेश की खबरें पूछी जाती हैं। तो इसलिए मैं आपको क्या बोलूँगा ना कि जब भी आप पीटी या मेंस की तैयारी करते हैं तो दोनों को थोड़ा सा अलग-अलग अप्रोच से करना चाहिए। अभी आपको मेंस की तैयारी करनी है, ये तो आपको पता ही होगा, चाहे आप 70 BPSC देना चाहते हो चाहे 69 देना चाहते हो। 70 BPSC जिनको भी देना, मेंस की तैयारी कीजिए। GS 1 paper और GS 2 paper दोनों पेपर में ही 80% से ज़्यादा जो सवाल रहते हैं वो कहाँ से रहते हैं, तो करंट अफेयर्स के जोड़ के जीएस से पूछे जाते हैं। यानी कि जो जीएस के भी सवाल पूछे जाते हैं वो करंट से ही जोड़ कर पूछा जाता है। अगर GS 1 paper की हम लोग बात करें तो हिस्ट्री का सेक्शन छोड़ दीजिए और डीआई का सेक्शन छोड़ दीजिए, बाकी जो भी सेक्शन बचता है उसमें पूरा का पूरा करंट अफेयर ही आपसे पूछा जाता है। इसलिए मैं आपको हमेशा बोलूँगा GS 2 में भी क्या होता है, चाहे इकोनॉमिक्स हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, किसी भी को भी उठा लीजिए सब्जेक्ट को, करंट अफेयर से ही सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तो इसलिए करंट को नहीं पढ़ना है, करंट से जोड़कर जीएस को पढ़ना है। जैसे आज मैं जो टॉपिक बताऊंगा आपको, होलसेल प्राइस इंडेक्स, यकीन मानिए ये यूपीएससी का सबसे फेवरेट टॉपिक है। यूपीएससी का पीटी में आप देखेंगे हर 2 साल 3 साल पर इससे जुड़ा हुआ सवाल पूछा जाता है। लेकिन इसका उपयोग क्या है, किस प्रकार से प्रभावित करता है, करंट अफेयर में क्या इसका योगदान है, और Bihar के इकोनॉमिक सर्वे में, Bihar के बजट में, केंद्र सरकार के इकोनॉमिक सर्वे में, केंद्र सरकार के बजट में होलसेल प्राइस इंडेक्स किस प्रकार से प्रभावित करता है, इन्फ्लेशन क्या होता है, सीपीआई क्या होता है, इन सब से जुड़े हुए कॉन्सेप्ट आपको पता होने चाहिए। जैसे मान लीजिए आपसे मौद्रिक नीति कमेटी के बारे में पूछा जाता है, मॉनेटरी पॉलिसी जो कमेटी है उसके बारे में पूछा जाता है मेंस में, तो ये आप कहाँ से जोड़ेंगे, जीएस में है क्या, करंट में चर्चा में है, इसलिए जीएस में पूछ लिया गया उसको। इसलिए करंट के टॉपिक को जब भी आप पढ़ते हैं, जैसे ये टॉपिक जो मैं पढ़ाऊंगा आपको, तो उसको थोड़ा सा जीएस से जोड़ कर पढ़िएगा। जैसे मान लीजिए कोई और टॉपिक होता है, आ, उसको हमेशा क्या करना है, जीएस से जोड़ करके पढ़ना है। जैसे मान लीजिए स्पीकर चर्चा में है, स्पीकर चर्चा में है, या अभी मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट चर्चा में है, तो सुप्रीम कोर्ट का क्या प्रावधान है, इसको जीएस से जोड़कर थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। रोज़ मैं कम से कम न्यूज़पेपर discussion में थोड़ा सा शुरुआत में इस तरह की चीज़ें ज़रूर बताऊंगा, जिससे क्या होता है आपको दिशा निर्देश मिलता रहता है कि हाँ भाई किस दिशा में पढ़ना है। इसलिए मैं करंट अफेयर बार बार रोज़ कहता हूँ, और खुद से भी पढ़िए। न्यूज़पेपर में स्पोर्ट वगैरह के न्यूज़ जो होते हैं वो खुद से पढ़ा कीजिए, उससे क्या होगा उससे ये होगा कि स्पोर्ट का जो इंपॉर्टेंट फैक्ट और डेटा होता है वो आपका क्लियर रहेगा। ओके, चलिए शुरू करते हैं। और bihar special की तैयारी किस प्रकार से करनी चाहिए उस पर मैं वीडियो डाल दूंगा। और आज से एनसीईआरटी वगैरह सब कुछ अपना नॉर्मल शुरू हो जाएगा। देखिए सबसे पहले क्या चर्चा में है कि wholesale price remain in the deflation zone in October. Wholesale price index जो है आ, उसको लेकर कुछ चिंताएं बनी हुई हैं। उसका देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, होलसेल हो, डब्ल्यूपीआई हो, सीपीआई हो, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जो आपका आपका आता है repo rate, reverse repo rate, bank rate, ये सब आता है। आ, इन आंकड़ों में नहीं उलझना है, क्यों? क्योंकि आंकड़े हैं ग्रुप सी ग्रुप डी में पूछ लिए जाते हैं कई बार, लेकिन बीपीएससी और यूपीएससी में आपसे नहीं पूछे जाते। आपसे क्या पूछा जाएगा कि क्या होता है, किस प्रकार से काम करता है, किसके द्वारा जारी किया जाता है, यही सब चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि सीपीआई और डब्ल्यूपीआई क्या होता है, मुख्य रूप से वही पूछा जाएगा आपसे। थोक मूल्य सूचकांक देखिए क्या होता है, यह थोक व्यवसायों द्वारा अन्य व्यवसायों को बेची जाने वाली वस्तुओं की कीमत को बदलाव को मापता है। जो होलसेलर होते हैं वो किस दाम पर बेच रहे हैं ना, इस चीज़ को मापा जाता है कि इसमें होलसेल प्राइस इंडेक्स में। ओके, इसे वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आर्थिक सलाहकार ऑफिस कार्यालय के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। कौन प्रकाशित करता है? तो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा इसको प्रकाशित किया जाता है। ओके, अगला क्या है देखिए कि यह भारत में सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले मुद्रास्फीति संकेतक है। क्या है? तो इन्फ्लेशन इंडिकेटर। इन्फ्लेशन क्या होता है? इन्फ्लेशन दरअसल सामान्य भाषा में इसको कहा जाता है महंगाई। महंगाई जो होता है उसी का संकेतक होता है। महंगाई क्यों आता है? ये इसलिए आता है क्योंकि अगर मान लीजिए देश में कैश का फ्लो बढ़ जाएगा तो कैश की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और कैश का फ्लो जो है वो कम हो जाता है देश में तो कैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम ज़्यादा हो जाएगी। इसको आप इस तरह से समझ सकते हैं, अगर आलू का उत्पादन ज़्यादा हो गया है तो आलू की कीमत क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और अगर आलू की कीमत उत्पादन कम हुआ है तो आलू की कीमत जो है वो बढ़ जाएगी। इसी प्रकार से अगर करेंसी बहुत ज़्यादा फ्लो कर रहा है देश भर में और उसके माध्य उसके अनुरूप में सामान उपलब्ध नहीं है तो क्या हो जाएगा, दाम बढ़ जाता है। इसी को सामान्य भाषा में बोला जाता है कि पैसे की वैल्यू जो है वो कम हो गई है, इसी को इन्फ्लेशन कह दिया जाता है। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा ये भी मैंने समझाया, बाकी डिटेल में इकोनॉमिक्स में समझा दूंगा मैं। इस सूचकांक की सबसे प्रमुख आलोचना यह की जाती है कि आम जनता थोक मूल्य पर उत्पादन नहीं उत्पादन नहीं खरीदती है। यानी कि जो सामान्य लोग हैं, आपको तो किस पर मिलता है, तो आपके मार्केट प्राइस पर आपको उपलब्ध होता है, आपको किस पर उपलब्ध नहीं होता है, तो होलसेल प्राइस पर आपको उपलब्ध नहीं होता है। लेकिन सरकार किसको मापती है, होलसेल प्राइस इंडेक्स को नापती है। लेकिन दूसरा भी नापती है सरकार, अभी आएंगे देखेंगे उसको भी। 2017 में भारत के लिए यूपीआई का आधार वर्ष चार पाँच से संशोधित करके ग्यारह बारह कर दिया गया था। अगला कौन सा है, सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। इसमें उसी चीज़ को नापा जाता है जिस दाम पर आप खरीदते। होता क्या है दरअसल में, एक बैकेट, एक तो बड़ा सा क्या कर क्या क्या ले लीजिए, तो टोकरी ले लीजिए, उसमें सारा सामान खरीद खरीद कर डाल दीजिए, ठीक ना। बहुत सारे सामान का बकेट होता है, इसको कहा जाता है, जिसमें खाने पीने की सामान होती है, पेट्रोलियम उत्पाद होते हैं, और उस पर कितना ज़्यादा खर्च हो रहा है ये सरकार नापती है, और इसी को क्या कहा जाता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स।
ठीक है, तो अगला क्या है? तो यही है, खुदरा खरीदारों के दृष्टिकोण से मूल्य में परिवर्तन को मापता है तथा इसे राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी किया जाता है। किसके द्वारा? नेशनल स्टैटिकल ऑफिस के द्वारा जारी किया जाता है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। अब मुझे एक चीज़ बताइए कि अगर हमें इन्फ्लेशन नापना है, बाजार में महंगाई नापनी है, तो होलसेल को हम देखेंगे कि कंज्यूमर प्राइस को देखेंगे? सोचिएगा जरा, मैं आगे इसका बताऊंगा कि क्यों पूछा है मैंने। यह उन वस्तुओं और सेवाओं जैसे भोजन, चिकित्सा देखभाल, शिक्षा, इलेक्ट्रॉनिक्स आदि कीमत में अंतर को गणना करता है, गणना करता है जिन्हें भारतीय उपभोक्ता उपयोग के लिए खरीदते हैं। भारतीय लोग जो जिस पर पैसा खर्चा करते हैं उसको कैलकुलेट करता है, उसमें इन्फ्लेशन को, मुद्रास्फीति को मापता है कि भाई इसमें महंगाई बढ़ी है कि इसमें महंगाई कम हुई है। मुद्रास्फीति अगर कुछ भी समझ में ना आए तो महंगाई शब्द यूज कीजिएगा उसको जहां जहां पर आपको सुविधा हो। ओके, अगला देखिए क्या है कि इसमें कई सारे उपसमूह होते हैं, जैसे खाद्य, पेय पदार्थ, ईंधन, प्रकाश, आवास और कपड़े, बिस्तर, जूते, ये सब कुछ शामिल होते हैं। यही तो वो चीज़ें हैं जो डेली उपभोग में आप लोग यूज करते हैं। ये चार प्रकार से प्रकाशित किए जाते हैं। कौन कौन सा? तो औद्योगिक श्रमिकों, इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए सीपीआई, कृषि मजदूरों के लिए सीपीआई, ग्रामीण मजदूरों के लिए सीपीआई और ग्रामीण शहरी संयुक्त सीपीआई भी जारी किया जाता है। इनमें से प्रथम तीन के आंकड़े, जो प्रथम तीन हैं, इनके आंकड़े किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो श्रम और रोजगार मंत्रालय में श्रम ब्यूरो के द्वारा, लेबर ब्यूरो के द्वारा जारी किए जाते हैं, संकलित किए जाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जबकि चौथे प्रकार की सीपीआई को सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय जो है, ministry of statistical and programme implementation के अंतर्गत केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन सीएसओ के द्वारा संकलित किया जाता है। सीपीआई का आधार वर्ष कब है? तो 2012 को रखा गया है। आधार वर्ष क्या होता है, एक बार मैं इसको समझा देता हूं। देखिए, आधार वर्ष दरअसल में होता क्या है, जैसे मान लीजिए आपको मैंने बोला कि आपका वजन बढ़ गया है, तो किसके तुलना में? तो पिछले महीने की तुलना में आपका वजन बढ़ गया है, यानी कि किसी चीज़ से हम कंपेयर कर रहे हैं। तो जब हम बोलते हैं कि भारत का जो है वो जीडीपी में ग्रोथ हो रहा है या महंगाई बढ़ रहा है, तो किसके तुलना में? तो आधार वर्ष की तुलना में क्या? नहीं, देखिए अब थोड़ा सा समझिएगा, यहाँ पर जीडीपी के बारे में बताता हूँ तो उसी से आप सीपीआई भी समझ जाएंगे। जैसे आधार वर्ष रखा गया 2012, मान लीजिए जीडीपी की गणना के लिए 2012-13 का जो इकोनॉमिक ईयर होता है उसको हमने आधार वर्ष रखा। हमें निकालना कब का है? तो 2023-24 का हमें जीडीपी ग्रोथ निकालना है। तो हम क्या करते हैं, आधार वर्ष की तुलना में 2022-23 का हम पहले निकालेंगे, आधार वर्ष की तुलना में उसके बाद 2023-24 का निकालेंगे, और फिर 22-23 और 23-24 में जो अंतर होगा उसी को हम क्या कह देते हैं कि ये जीडीपी का ग्रोथ हुआ। समझ में आया मैंने क्या बोला कि 2012-13 की तुलना में 2022-23 में जीडीपी में कितना ज़्यादा विकास हुआ है उसको निकालते हैं हम उस डेटा को। उसके बाद 2012-13 की तुलना में 2023-24 में कितना डेवलपमेंट हुआ है उसको निकालते हैं। फिर हम ये देखते हैं कि पिछले साल का ये डेटा था और इस साल का ये डेटा है उसमें कितना अंतर है, उसी को क्या कहा जाता है, ग्रोथ कहा जाता है। तो आधार वर्ष अगर 2012 रखा गया सीपीआई का तो क्या किया जाएगा, पहले आधार वर्ष पिछले साल के, तो पिछले साल का निकाला जाएगा सीपीआई, और या मान लीजिए पिछले तिमाही का निकाला जाएगा, या जिस भी महीने का निकाले आप, पिछले महीने का निकाल लीजिए आधार वर्ष की तुलना में, इस महीने का निकाल लीजिए आधार वर्ष की तुलना में, और दोनों का बीच का जो डिफरेंस होगा वही क्या हो जाएगा, वही करंट सीपीआई हो जाएगा। हम बोल सकेंगे कि भाई मार्केट में महंगाई है, या मार्केट में अभी डिफ्लेशन चल रहा है, या मार्केट अभी सस्ती चल रही है। तो आधार वर्ष का कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा आपको। आधार वर्ष समय समय पर परिवर्तित किए जाते हैं, क्योंकि 2012 में जो वस्तुएं थी मार्केट में, जरूरी थोड़ी नहीं कि 2022 में भी वही वस्तुएं हैं मार्केट में। 2012 में हो सकता है मोबाइल फ़ोन का इतना चलन नहीं था, 2022 में मोबाइल फ़ोन मार्केट में बहुत सारे आ गए हैं। तो यानी कि उस समय का जीडीपी और इस समय के जीडीपी में अगर हम वस्तुओं की गणना करने जाएंगे तो हमें आधार वर्ष को आगे तो बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि सामान जो है, उत्पाद जो है वो बदल गए हैं, ये भी तो हो सकता है। तो ये मैं क्या बता रहा हूँ, तो आधार वर्ष इसीलिए कई बार बदल दिए जाते हैं। जैसे मोदी गवर्नमेंट ने बदला था कुछ साल पहले आधार वर्ष। मौद्रिक नीति समिति, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, मुद्रास्फीति रेंज चार प्लस माइनस दो, यानी कि चार प्लस माइनस दो परसेंट, यानी कि छः परसेंट तक के हाईएस्ट और दो परसेंट तक का लोएस्ट, इतना के आसपास रखने की कोशिश करती है। और सीपीआई के डेटा का उपयोग करती है। किसका उपयोग करती है आरबीआई? तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के डेटा का उपयोग करती है। किसके लिए? तो आपका इन्फ्लेशन डिसाइड करने के लिए, मॉनेटरी पॉलिसी बनाने के लिए, मौद्रिक नीति बनाने के लिए। टाइट मॉनेटरी पॉलिसी जब बनती है तो उसका तात्पर्य ये होता है कि देश में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन है और मार्केट से क्या करना है, पैसे खींच लेना है। तो आरबीआई खींच लेती है, सीआरआर को बढ़ा देती है, एसएलआर को बढ़ा देती है, बैंक रेट को बढ़ा देती है, रेपो रेट को बढ़ा देती है, रिवर्स रेपो रेट को बढ़ा देती है। ये सब किस चिड़िया का नाम ले रहा हूँ मैं? इकोनॉमिक्स का एक प्लेलिस्ट अपलोड है अपने चैनल पर, उसमें मैंने पढ़ाया हुआ ये सब कुछ मौद्रिक नीति डिटेल में। ये सब चीज़ें इकोनॉमिक्स का क ख ग घ है, अगर आपको नहीं आता तो इकोनॉमिक्स आपको कुछ नहीं आता है, इसको जाकर देखिएगा। तो यानी कि इन्फ्लेशन को जब कम करना होता है तो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी बनाई जाती है। जो मैं बोल रहा हूँ यूपीएससी का सवाल बोल रहा हूँ मैं, पीटी में यही पूछा गया है कि इन्फ्लेशन को जब कम करना होता है तो आरबीआई कौन सी मुद्रा नीति जारी करती है? तो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी जारी करती है, है ना। और जब इन्फ्लेशन को बढ़ाना होता है, कई बार ऐसा होता है कि हद से ज़्यादा चीज़ें क्या हो जाती हैं, सस्ती हो जाती हैं, तो उनको महंगा भी करना पड़ता है, बैलेंस करके चलना पड़ता है, सस्ता महंगा दोनों के बीच बैलेंस बनाना पड़ता है। तो आरबीआई क्या करती है, तो लूज मॉनेटरी पॉलिसी जारी करती है। लूज मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब होता है कि मार्केट में, मार्केट में लोगों को क्या का मुहैया करवाएगी, पैसा मुहैया करवाएगी। लोन सस्ते हो जाते हैं, कार लोन सस्ता हो जाता है, हाउस लोन सस्ता हो जाता है, फैक्ट्रियाँ चलानी सस्ती हो जाती हैं। और जब टाइट मॉनेटरी पॉलिसी आता है तो सारे लोन महंगे हो जाएंगे आपके। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर। अगला जो टॉपिक है वो आपका क्या है, तो आज का आर्टिकल है आपके लिए। ओके, आज का आर्टिकल क्या है भाई, तो याद कीजिए अड़सठवीं बीपीएससी का पेपर, अड़सठवीं बीपीएससी के पेपर में एक ट्राई का रिपोर्ट आया था जिससे बताया गया था बिहार में टेली डेंसिटी कम है। टेली डेंसिटी का मतलब फ़ोन और इंटरनेट उपयोगकर्ता कम है। इसका कारण और इसका प्रभाव पूछा गया था, क्या पड़ता है, यही पूछा गया था आपसे। तो यानी कि जो ट्राई या नेट न्यूट्रलिटी से जुड़े हुए, जो इंटरनेट से जुड़े हुए मामले होते हैं, मुद्दे होते हैं, उनसे जुड़े हुए सवाल जो है बीपीएससी पूछती है। इसीलिए आज का टॉपिक जो है आपके लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। और वैसे भी आपको समझ भी में भी आना चाहिए कि भाई चल क्या रहा है देश भर में। तो नेट न्यूट्रलिटी नामक एक चिड़िया है। ये चिड़िया क्या करती है? तो ये चिड़िया क्या करती है? तो इंटरनेट पर सभी को समान रूप से अधिकार सुनिश्चित हो, किसी के साथ भी भेदभाव ना हो, इसी चीज़ को सुनिश्चित करती है। बिल्कुल लेमैन की भाषा में समझा रहा हूँ, अभी मैं आऊँगा डिफिकल्ट भाषा पर भी। देखिए दरअसल में हो क्या रहा है, जो इन इंटरनेट वाली कंपनियां हैं, टेलीकॉम कंपनियां हैं सामान्य तौर पर, जैसे एयरटेल, एयरटेल, जियो और कौन सा एक तीसरा, तो आइडिया, वोडाफोन, यही तीन बच गए हैं। आइडिया, वोडाफोन, यही तीन मुख्य रूप से बच गए, बाकी तो सारे ख़त्म हो गए। बी एस एन एल भी ख़त्म हो गया और बाकी सारे भी ख़त्म हो गए धीरे धीरे। पहले के ज़माने में यूनिनॉर वगैरह चलता था। तो देखिए ये टेलीकॉम कंपनियां कहाँ पर गई, तो ये गई ट्राई के पास में। ट्राई तो पता ही होगा, telecom regulatory authority of India, telecom regulatory authority of India, Bharat सरकार का टेलीकॉम सेक्टर को रेगुलेट करने वाली एक संस्था है ट्राई। क्या नाम दिया गया उसको? ट्राई। ओके, ट्राई के पास कौन कौन गई? तो यही एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया और ये जियो वाले गए। इन्होंने बोला कि देखो भाई साहब, हमारा जो इंटरनेट है, हमारा जो इंटरनेट है उसका उपयोग कौन करते थे? ये ओटीटी की कंपनियां। और पैसा कौन छाप रहे थे? ओटीटी की कंपनियां। ओटीटी कंपनियां बोले तो आज जिस पर आप मैच देखोगे भारत न्यूजीलैंड का, वो हो गया हॉट स्टार। हॉट स्टार के अलावा और कौन सा हो गया? तो आपका नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजन प्राइम हो गया, जियो का अपना एक है ओटीटी, इसके अलावा बहुत सारे हैं, इतने हैं कि भरे पड़े हैं यार, ओटीटी ही ओटीटी है, इतने हैं ओटीटी। तो ये सब कंपनियां क्या करती हैं, हमारे इंटरनेट को उपयोग करती हैं और पैसा छाप रही हैं, उसके बदले में हमें कुछ भी पैसा नहीं देती हैं। अब मान लीजिए अभी फाइव जी स्पेक्ट्रम इन कंपनियों ने खरीदा है, कि इन कंपनियों ने, तो यही एयरटेल, वोडा, जियो, इन कंपनियों ने क्या किया है, तो फाइव जी स्पेक्ट्रम खरीदा है। स्पेक्ट्रम खरीदने के लिए उनको भारी मात्रा में पैसा देना पड़ता है, किसको? तो गवर्नमेंट को देना पड़ता है पैसा। लेकिन उसमें तो इन कंपनियों ने साझेदारी नहीं की पैसे देने में, फाइव जी स्पेक्ट्रम खरीदने में। लेकिन फाइव जी आने सबसे ज़्यादा बेनिफिट किसको होगा? तो यही यूट्यूब, यही हॉटस्टार, यही नेटफ्लिक्स, यही अमेजन प्राइम, इनको बेनिफिट होगा। अब ये कंपनियां बोल रही ट्राई को कि जरा सा इनको ऊपर ध्यान दो, ये लोग पैसा तो कमा रहे हैं लेकिन हमारा मदद नहीं कर रहे हैं। टेलीकॉम कंपनियां जितनी भी है भारत में लगभग में नुकसान चल में चल रही है मैक्सिमम कंपनियां, क्योंकि आपको पता होगा कि इंटरनेट कॉल और वीडियो कॉल के कारण क्या हो रहा है, तो उनके ऊपर कॉल बहुत कम लोग करते हैं। अब मैक्सिमम लोग इंटरनेट कॉल ही करते हैं, हाँ इंटरनेट ज़रूर उपयोग करते हैं उनका। इसके कारण से ये कुछ विवाद चल रहा है। तो नेट न्यूट्रलिटी होता क्या है दरअसल देखिए, एक चीज़ और मैं आपको याद दिलाता हूँ। याद कीजिए 2014-15 का समय, 2014-15 का समय, 2016 ले लीजिए, चलिए 16-17 का समय ले लीजिए, बहुत पहले नहीं जाते हैं, 16-17 का समय ले लीजिए। उसमें याद कीजिए एयरटेल और कुछ कंपनियों ने एक पैक जारी किया था कि अगर आपको व्हाट्सएप चलाना है तो अलग से रिचार्ज करवाना पड़ेगा, अगर आपको फेसबुक चलाना है तो अलग से रिचार्ज करवाना पड़ेगा, अगर आपको दूसरी कोई चीज़ को एक्सेस करना है तो अलग से रिचार्ज करवाना पड़ेगा। इसको क्या कहा है? तो इसको कहा था भेदभाव। यानी कि एक एयरटेल नामक कंपनी है जिसने क्या किया, भेदभाव किया यूजर्स के साथ में कि मैं आपको ये चीज़ एक्सेस करवाने के लिए अलग से पैसे लूँगा। इसी चीज़ पर भारत सरकार ने रोक लगाया। भारत में नेट न्यूट्रलिटी को लेकर एक्ट बनाया गया कि आप लोग इस तरह से नहीं कर सकते हैं, सभी को समान पहुंच देना पड़ेगा आपको। आप बस नेट का रिचार्ज कीजिए, उसके बाद यूजर के हाथ में है कि वो कौन सा वेबसाइट खोलता है कौन सा नहीं। आप किसी वेबसाइट को खोलने के लिए अपने नेट में अलग से पैसा नहीं ले सकते हैं इनसे। तो यही चीज़ के कारण चर्चा में पूरा बैकग्राउंड समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं कि ये, आ, है क्या ये मुद्दा पूरा का पूरा, और ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, समझ बनाने की कोशिश कीजिएगा। मैं बार बार एक ही चीज़ बोलता हूँ, समझ बनाइए थोड़ी सी, है ना। देखिए हाल ही में क्या हुआ है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ने सरकार के अनुरोध पर कार्रवाई करते हुए ओवर द टॉप सेवाओं के विनिमय विनिमय पर परामर्श प्रक्रिया शुरू की है। दूरसंचार दूरसंचार कंपनियों का तर्क है कि नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम जैसी ओटीटी सेवाओं की बैंडविड्थ की लागत साझा करनी चाहिए, क्योंकि ये दूरसंचार कंपनियों के बुनियादी ढांचे से लाभ उठाते हैं। इस संदर्भ में नेट न्यूट्रलिटी की बहस एक बार फिर से उभर कर आ गई है कि ये कंपनियां जो कह रही हैं क्या वो सही कह रही हैं या गलत कह रही हैं, कि फ़ायदा तो वाकई उनको बहुत होता है लेकिन उनको लागत नहीं पड़ता है, है ना। नेट न्यूट्रलिटी होता क्या है? नेट न्यूट्रलिटी ये यूपीएससी में पूछा जा चुका है, बीपीएससी वालों का नज़र नहीं गया है, आपसे भी पूछा जाएगा ये चीज़। किसी मानदंड पर मध्यवर्ती नेटवर्क के द्वारा, जैसे देखिए ये है आप बैठे हुए हैं, ये आप बैठे हुए हैं, ऐसे खापी का भी बैठे हुए हैं, और ये है इंटरनेट। इस बीच में आप कौन का काम कर रहा है, तो एयरटेल जैसी कंपनियां काम कर रही है, जियो जैसी कंपनियां काम कर रही है, जो आपके फ़ोन में क्या करती है, इसका एक्सेस करने का, इंटरनेट को एक्सेस करने का सेवा मुहैया करवाती है। तो ये मध्यवर्ती नेटवर्क हो गया, मध्य में काम करती है ये यूजर के और इंटरनेट के बीच में। देखिए क्या है, इंटरनेट ट्रैफिक में भेदभाव न करने की अवधारणा को संदर्भित करती है। नेटवर्क को इसके माध्यम से प्रसारित होने वाली सभी सूचनाओं के प्रति तटस्थ रहना होता है। नो मैटर कि वो फेसबुक चलाना चाहता है, यूट्यूब चलाना चाहता है, व्हाट्सएप चलाना चाहता है या कोई और वेबसाइट खोलना चाहता है, ये यूजर की मनमानी होगी, आपके इस पर कोई प्रतिबंध नहीं लगा सकते हैं। टेलीकॉम जो कंपनियां हैं वो नहीं डिसाइड करेंगे कि यूजर कौन सा डेटा देखेगा, कौन सा क्या करेगा, कौन सा नहीं। इसी को क्या कहा जाता है, नेट न्यूट्रलिटी। ऐसा नहीं हो सकता है किसी वेबसाइट के लिए आप स्पीड को हाई कर दें, किसी वेबसाइट के लिए आप स्पीड को लो कर दें। समझ में आ रही है? किसी नेटवर्क से गुजरने वाले सभी संचार कम्युनिकेशन को एक समान रूप से देखा जाना चाहिए, अर्थात इसके कंटेंट, एप्लीकेशन, सेवा, डिवाइस, प्रेषक, प्राप्तकर्ता, पते, सेंडर और रिसिपिएंट एड्रेस से स्वतंत्र होने चाहिए। यानी कि नो मैटर को कहाँ पर भेज रहा है, कौन सा ऐप यूज कर रहा है, कौन सा डिवाइस यूज करना है, आपको उससे मतलब नहीं होना चाहिए। आपका काम है इंटरनेट मुहैया करवाना, ठीक है।
नेट न्यूट्रलिटी यह सुनिश्चित करती है हर किसी को इंटरनेट पर सूचना और सेवाओं तक समान पहुंच मिल सके, चाहे उनकी वित्तीय संसाधन कुछ भी हो, उनके द्वारा उपयोग की जाने वाली वेबसाइटों का आकार शक्ति कुछ भी हो, वो चाहे बड़े वेबसाइट को यूज़ करें चाहे छोटे वेबसाइट को यूज़ करें, ये उनकी मर्जी होनी चाहिए। शब्द की उत्पत्ति, नेट न्यूट्रलिटी शब्द को कोलंबिया के लॉ स्कूल के प्रोफेसर टिम वू ने 2003 में प्रकाशित अपने नेटवर्क न्यूट्रलिटी ब्रॉडबैंड डिस्क्रिमिनेशन शीर्षक पेपर से लोकप्रिय बनाया था। उन्होंने एक इस पर रिसर्च पेपर छापा था जिसमें इसको लोकप्रिय बनाया था। नेट न्यूट्रलिटी के प्रमुख सिद्धांत कौन कौन से हैं? तो देखिए पहला क्या है, नो ब्लॉकिंग। उसके बाद से कौन कौन से हैं, इंटरनेट क्षेत्र के हितधारक नेट न्यूट्रलिटी से प्रभावित होते हैं, उनमें शामिल हैं किसी भी इंटरनेट सेवा का उपयोगकर्ता। और एक चीज़ छूट गया ऊपर, तीन कौन कौन से सिद्धांत हैं, तो no blocking, no throttling, no paid prioritisation. मतलब क्या मतलब होता है इसका मतलब कि आप किसी को रोकेंगे नहीं, किसी को भी आईपी एड्रेस को ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं देंगे, और पेड यानी कि पैसा लेकर, जैसे मान लीजिए व्हाट्सएप और एयरटेल डिसाइड कर लें, एयरटेल बोले कि केवल केवल एयरटेल इंटरनेट से आप केवल व्हाट्सएप को एक्सेस कर सकते हैं, आप टेलीग्राम को नहीं कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, पेड प्रायोरिटाइजेशन होगा कि भाई पेड प्रायोरिटी है ये, आपने पैसा पे किया, उन दोनों ने पे कर लिया आपस में, और आपसे आपको मजबूर करेंगे कि आप एयरटेल यूज़ करें तो व्हाट्सएप ही यूज़ करें। तो ये क्या होता है, इन्हीं सब चीज़ों को लेकर नेट न्यूट्रलिटी की बात की जाती है कि इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। दूरसंचार सेवा प्रदाता या इंटरनेट सेवा प्रदाता, ओवर द टॉप सेवा प्रदाता जो वेबसाइट या एप्लीकेशन जैसी इंटरनेट एक्सेस सेवा प्रदान करते हैं, सरकार जो इन खिलाड़ियों के बीच संबंध को विनियमित और परिभाषित कर सकती है। साथ ही ट्राई दूरसंचार क्षेत्र में स्वतंत्र नियामक है जो मुख्य रूप से टीएसपी और उसकी लाइसेंसिंग शर्तों आदि को विनिमय करता है। टेलीकॉम सेक्टर के कंपनियां जो हैं उनको विनियमित करता है ट्राई। नेट न्यूट्रलिटी क्यों महत्वपूर्ण होता है? देखिए, आप यही पूछा जाएगा आपसे कि नेट न्यूट्रलिटी जो है ये किस प्रकार से हमारी इकॉनमी को प्रभावित करता है, किस प्रकार से इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, किस प्रकार से नागरिकों का अधिकार को ये प्रभावित करता है। तो आपका जो अधिकार है कि सभी तक समान पहुंच का, समानता का अधिकार जिसकी हम बात करते हैं वो क्या है, तो वो इससे कहीं ना कहीं प्रभावित होता है। खुले इंटरनेट को संरक्षण, नेट न्यूट्रलिटी सूचना, विचार, सेवाओं तक निःशुल्क अप्रबंधित पहुंच सुनिश्चित करती है। नेट न्यूट्रलिटी के अभाव में आईएसपी विशेष कुछ वेबसाइटों को उच्च कनेक्शन गति प्रदान कर सकते हैं, जबकि अन्य के लिए पहुंच को सीमित कर सकते हैं। कुछ दिन पहले ही मैंने बताया कि क्या कर सकते हैं। अभी मैंने आपको बताया था कि इसका मतलब क्या होता है कि कुछ वेबसाइट के लिए स्पीड को तेज़ कर देना और कुछ के लिए सीमित कर देना, ये भी कहीं ना कहीं क्या होता है तो ये प्रभावित करता है इंटरनेट के पहुंच को। ओके, उपभोक्ता विकल्प को बढ़ावा देना, नेट न्यूट्रलिटी उपभोक्ताओं को बिना किसी प्रतिबंध के उन कंटेंट, एप्लीकेशन और सेवाओं को स्वतंत्र रूप से चुनने की अनुमति देती है जिन तक वे पहुंच बनाना चाहते हैं। आपके ऊपर कोई रोक टोक नहीं होगा कि आप यही कंटेंट देखिए, यही चीज़ पढ़िए, यही चीज़ देखिए। इस तरह के रोक टोक से भी उपभोक्ताओं को कहीं ना कहीं बचाता है नेट न्यूट्रलिटी। ओके, अगला क्या है? अगला है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा। नेट न्यूट्रलिटी लोगों को बिना किसी हस्तक्षेप के संगठित होने, संवाद करने, समर्थकों को लामबंद करने की अनुमति देकर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करती है, जिससे लोकतांत्रिक संलग्नता के लिए एक महत्वपूर्ण साधन बन जाती है। नवाचार को भी बढ़ावा देती है। खुला इंटरनेट नवाचार और प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देगी। मान लीजिए कोई छोटी सी कंपनी है और बहुत सारे टेलीकॉम कंपनी ने बोला कि हम उसको एक्सेस ही नहीं देंगे, तो वो कंपनी मर जाएगी फिर। लेकिन अगर न्यूट्रलिटी होगी कि सभी के लिए समान पहुंच होगी तो क्या होगा, जैसे यूट्यूब है, जैसे हम जैसे छोटे वाले चैनल जो होते हैं इनके कंटेंट को भी अपलोड करते हैं और उसको भी यूट्यूब फैलाने की कोशिश करती है और बड़े चैनल के भी कंटेंट को फैलाती है, तो यूट्यूब तो कोई भेदभाव नहीं करेगी ना। तो ये मैं क्या समझा रहा हूँ, इसी को नेट न्यूट्रलिटी कहा जाता है। ओके, प्रतिस्पर्धा विरोधी अभ्यासों पर रोक। नेट न्यूट्रलिटी के अभाव में आईएसपी यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो होते हैं अपने स्वयं या भागीदारों को कंटेंट या सेवाओं का पक्ष समर्थन करते हुए प्रतिस्पर्धा विरोधी व्यवहार में संलग्न हो सकते हैं। नेट न्यूट्रलिटी नियम ऐसे भेदभावपूर्ण अभ्यासों पर रोक लगाते हैं और निष्पक्ष और प्रतिस्पर्धात्मकता बनाए रखते हैं। अगला कौन सा है? अगला है आपका भारत में नेट न्यूट्रलिटी की नियामक स्थिति क्या है, मतलब भारत सरकार ने कौन कौन से एक्ट वगैरह बनाए हैं। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई भारत में नेट न्यूट्रलिटी को सुनिश्चित करने और इसे विनियमित करने में केंद्रीय भूमिका का निर्वहन करता है। भारत में नेट न्यूट्रलिटी का विनिमय विकास की निम्नलिखित श्रृंखला द्वारा चिन्हित है। अलग अलग केस आए हैं, जैसे एयरटेल जीरो और वोडा आइडिया का जो विवाद था 2014 का, उसके बारे में। अगला है कि वर्ष 2014 में भारतीय एयरटेल ने एयरटेल जीरो योजना शुरू की, जिसने जीरो रेटिंग और नेट न्यूट्रलिटी को संभावित उल्लंघन के बारे में चिंताएं बढ़ा दी थी। स्काइप, व्हाट्सएप जैसी वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल सेवाओं के लिए अतिरिक्त शुल्क वसूल करने के एयरटेल कदम ने विवाद को जन्म दिया था। और 2014 में यहीं से शुरू हुआ था कि भाई एयरटेल जो है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है, जैसे स्काइप और व्हाट्सएप जैसी जो चीज़ें हैं उसको क्या कर रही है, तो उसके लिए अलग से मूल्य वसूल रही है। ट्राई का परामर्श दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार पंद्रह में ट्राई ने ओवर द टॉप ओटीटी सेवाओं नेट न्यूट्रलिटी के एक परामर्श पत्र जारी किया, जिसमें सार्वजनिक राय आमंत्रित की गई थी। दो हज़ार सोलह के विनियम भी है किसका, तो वर्ष 2016 में ट्राई ने डेटा सेवाओं के लिए अलग अलग दरों पर रोक लगाकर नेट न्यूट्रलिटी के पक्ष में निर्णय दिया था कि डेटा सेवा के लिए अलग अलग दर नहीं हो सकते हैं। आप इंटरनेट का पैसा लीजिए, आप व्हाट्सएप और इन सब चीज़ों को अलग से एक्सेस करने का पैसा वसूल नहीं कर सकते हैं। और इसी को लेकर 2016 में नियम पारित किया गया था। अगला है 2017 में ट्राई की अनुशंसाएं। ट्राई ने गैर भेदभावपूर्ण सिद्धांतों का विस्तार कंटेंट व्यवहार तक किया। अनुशंसा की गई कि कंटेंट भेदभाव को रोकने के लिए सरकार आईएसपी के बीच लाइसेंसिंग समझौते में संशोधन किया जाना चाहिए। 5G डिजिटल रूपांतरण पर ट्राई का परामर्श 2023। इसका उद्देश्य नीतिगत चुनौतियों की पहचान करना और 5G परितंत्र के भीतर नई प्रौद्योगिकी के तीव्र अंगीकरण व इष्टतम उपयोग के लिए एक प्रभावी ढांचा को तैयार करना है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा, ये कुछ ऐसे आ, आ, फैसले हैं या ऐसे कुछ नियम जारी किए गए हैं जिसके द्वारा क्या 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 किया जाता है, तो नेट न्यूट्रलिटी को रेगुलेट किया जाता है, उसको विस्तारित करने की कोशिश की जाती है और नेट न्यूट्रलिटी की रक्षा भी की जाती है। भारत में नेट न्यूट्रलिटी को लेकर जारी बहस का प्रमुख विषय क्या है, तो राजस्व में गिरावट। पिछले 10 वर्षों में दूरसंचार कंपनियों के राजस्व में गिरावट आई है। क्यों? क्योंकि पहले लोग एसएमएस का उपयोग करते थे, याद कीजिए, या फिर फ़ोन करते थे, कॉल का उपयोग करते थे। अब इंटरनेट के उपयोग के द्वारा दोनों चीज़ें संभव हो गई हैं। व्हाट्सएप आने के बाद लोग एसएमएस का यूज़ नहीं करते हैं और व्हाट्सएप आने के बाद या इंस्टाग्राम आने के बाद या और भी बहुत सारे जो वीडियो कॉलिंग के प्लेटफॉर्म हैं उसके कारण से लोग वीडियो कॉल भी प्रेफर इन्हीं सब चीज़ों पर करते हैं, इंटरनेट कॉल भी इन्हीं पर प्रेफर करते हैं। इससे क्या होता है, कहीं ना कहीं उन कंपनियों का राजस्व में गिरावट आई है। निःशुल्क प्रतिस्पर्धी ओटीटी सेवा का प्रसार इस गिरावट का एक प्रमुख कारण रहा है। जैसे देखते देखा होगा आपने कि पिछले साल क्या हुआ था, जियो ने क्या किया, आईपीएल फ्री में किया था, तो हॉटस्टार से सारे भागकर कहाँ पर चले गए थे, सारे चले गए थे जियो पर। लेकिन फिर वर्ल्ड कप हॉटस्टार ने फ्री में कर दिया। पहले वर्ल्ड कप हॉटस्टार दिखाती नहीं थी फ्री में, अभी फ़ोन पर आप फ्री में देख सकते हैं। तो ये क्या मैं बता रहा हूँ, इसके कारण से भी कहीं ना कहीं प्रतिस्पर्धा जो है प्रभावित होती है। अवसंरचनात्मक तो उन्नति, दूरसंचार सेवा प्रदाताओं का तर्क है कि वे नेटवर्क अवसंरचना में पर्याप्त निवेश करते हैं। फाइव जी नेटवर्क अगर आप आपके गांव में चल रहा है या आपके फ़ोन पर चल पा रहा है, उसके पीछे है कि जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, एयरटेल हो गई, वोडा आइडिया हो गई, जियो हो गई, ये नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर में टावर बनाने में, वायर को फैलाने में और स्पेक्ट्रम खरीदने में, इन सब में बहुत भारी मात्रा में पैसा खर्च करते हैं। लेकिन इनके लिए इनका बेनिफिट कौन उठा ले जाता है, तो ओटीटी प्लेटफॉर्म उठा ले जाते हैं। सुविधाजनक बनाने के अलग अलग मूल्य निर्धारण जैसे प्रोत्साहन की आवश्यकता है। टेलीकॉम कंपनियां मानती थी कि ओटीटी प्लेटफॉर्म उनके द्वारा स्थापित बनाए गए अवसंरचना का उपयोग कर लाभ कमा रहे हैं, लेकिन उनको कोई पैसा नहीं मिल रहा है। कराधान में असमानता, टेलीकॉम कंपनियों का तर्क है कि ओटीटी सेवाओं को कराधान और लाइसेंसिंग शुल्क में असमानता का सामना करना पड़ता है, जिसके परिणामस्वरूप असंतुलित प्रतिस्पर्धा परिदृश्य का निर्माण होता है। जहां टेलीकॉम कंपनियों के लिए बहुत ही भारी भरकम लाइसेंसिंग प्रक्रिया है, वहीं ओटीटी सेवाओं के लिए कोई भारी भरकम प्रक्रिया भी नहीं रखी गई है। कराधान भी अलग है, टैक्सेशन भी दोनों का अलग अलग है। इसके कारण से क्या होता है, जो कंपटीशन है वो समान रूप से नहीं हो पाता है, उसमें थोड़ा सा भेदभाव दिख जाता है। ओके, अगला क्या है, देखिए ओटीटी प्लेटफॉर्म का परिप्रेक्ष्य, इंटरनेट प्रदाताओं की विशिष्ट भूमिका। ओटीटी प्रदाता इस बात पर बल देते हैं कि दूरसंचार कंपनियां इंटरनेट पहुंच के लिए माध्यम के रूप में कार्य करती है, न कि उनके पास इसका समुत्व स्वामित्व है। ये ओटीटी प्लेटफॉर्म क्या बोलते हैं, देखो भाई इंटरनेट का तुम मालिक नहीं हो, इंटरनेट पहुंचाने का काम करते हो आप, पहुंचाने वाले साधन हो आप, आप साधन हो, आपका स्वामित्व तो नहीं है इस पर। ये कौन बोलती है, ओटीटी प्लेटफॉर्म बोलती हैं। उपभोक्ता डेटा प्लान के माध्यम से पहुंच कर इन कंपनियों को शुल्क प्रदान करते हैं। बोलते हैं कि ये कंपनियां, लोग जो आपका इंटरनेट उपयोग कर रहे हैं उसके बदले में तो आपको पैसा मिल ही रहा है। लोग उस इंटरनेट के द्वारा ओटीटी देखें या वो पढ़ें, ये उनकी मर्जी है। वो जिस चीज़ को एक्सेस करेंगे उस चीज़ के लिए पैसा पे करेंगे। ओटीटी अगर वो चलाएंगे तो उसके लिए पैसा पे करते हैं, कोई उनको फ्री में तो मिल नहीं रहा है। तो ये भी इनको समझना चाहिए। दोनों के तर्क वितर्क आपको समझ में आ रहे होंगे। ओटीटी सेवाओं के उपयोग से डेटा की खपत बढ़ी है, जिससे दूरसंचार कंपनियों के राजस्व में वृद्धि में योगदान होता है। अब ओटीटी कंपनियां कह रही हैं कि भाई साहब एक बात बताओ, नेटफ्लिक्स पर कोई मूवी देख रहा है, इंटरनेट तो आप ही का उपयोग कर रहा है, ठीक है वो उसने नेटफ्लिक्स के लिए पे किया है, लेकिन इंटरनेट का उसका डेटा जो खपत बढ़ गया तो उस डेटा के लिए आपको पे भी तो कर रहा है, कोई फ्री में तो देख नहीं रहा है, वो डेटा के लिए आपको पे कर रहा है, मूवी के लिए मुझे पे कर रहा है, फिर झंझट किस बात का है। नेट न्यूट्रलिटी के मांग, इंटरनेट विखंडन, इंटरनेट जो आ, को रोकने और समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए नेट न्यूट्रलिटी अत्यंत आवश्यक है। और टीएसपी के भेदभावपूर्ण व्यवहार जो नवाचार को बाधित कर सकता है, छोटे पैमाने और नमूने ओटीटी सेवाओं तक पहुंच को प्रतिबंधित कर सकता है, पर रोक लगाती है। नेट न्यूट्रलिटी के समर्थक विचार और ज्ञान के लोकतांत्रिक आदान प्रदान, नैतिक व्यावसायिक अभ्यास, निष्पक्ष प्रतिस्पर्धा, नवाचार, इन सभी चीज़ों के लिए क्या चाहिए? तो इन सभी चीज़ों के लिए नेट न्यूट्रल होना चाहिए, इंटरनेट पर सभी की पहुंच समान रूप से होनी चाहिए। कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क प्रावधान भी है, कीमतें बढ़ाने की दूरसंचार कंपनियों की स्वतंत्रता भी है कि वो बढ़ा भी ले। जैसे मान लीजिए अभी जो पैक होते हैं इंटरनेट पैक, उसको महंगा भी करती हैं और हर साल ही दाम बढ़ जाते हैं। अब ढाई सौ दो सौ से नीचे कोई अच्छा पैक आता ही नहीं है, तो ये भी उनके पास स्वतंत्रता है। इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। ये कुछ आपको प्लस माइनस पॉइंट मैंने समझा दिए हैं, और ओटीटी और नेट न्यूट्रलिटी क्या है, क्या विवाद है, सब कुछ मैंने समझाया है आपको। कैसा लगा ये टॉपिक ज़रूर बताइएगा। अगले टॉपिक पर चलते हैं, देखते हैं अगला टॉपिक। अगला टॉपिक आपदा प्रबंधन से संबंधित है। क्या है ये? तो आपको पता है कि उत्तरकाशी जिला है, कहाँ पर? तो उत्तराखंड में। वहाँ पर एक टनल बनाया जा रहा था। उस टनल में बनाने के दौरान क्या हुआ, तो जैसे मजदूर यहाँ पर काम कर रहे हैं और ये हिस्सा टनल का जो धंस के नीचे आ गया, तो ये ब्लॉकेज हो गया। यहाँ बाहर से कनेक्शन था उनका, तो ये मजदूर बेचारे यहाँ पर फंस गए। यहाँ आगे तो ज़मीन है, तो यहाँ पर ये बेचारे फंसे हुए हैं। इनको यहाँ से छेद करके ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाया जा रहा है, खाना प्रोवाइड करवाया जा रहा है, लेकिन करीब में चालीस मजदूर जो हैं वो यहाँ पर फंसे हुए हैं। तो देखिए आपसे इसमें यही पूछा जाएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपदा प्रबंधन से जुड़ी हुई चीज़ें पूछ सकते हैं। बाकी आपको लोकेशन ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए कि भाई उत्तरकाशी ज़िला किस तरफ पड़ता है, किस किस से उसकी सीमाएं लगती हैं। और पिछले बार भी एक सवाल पूछ लिया गया था उत्तराखंड पीसीएस से, उत्तराखंड का एक मैप से सवाल पूछा गया था बीपीएससी में, इसलिए आपके लिए जानना ज़रूरी है। चलिए देख लेते हैं। देखिए ये उत्तराखंड के अलग अलग ज़िलों का मैप है, यहाँ पर आपको देख सकता है अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हैं यहाँ पर। इसी में ये उत्तरकाशी ज़िला है, यहाँ पर है उत्तरकाशी, ये रहा उत्तरकाशी ज़िला है। और यहीं पर इस टनल का निर्माण हो रहा था इसी ज़िले में। देख सकते हैं आप, इसका चीन के साथ सीमा लगता है और उधर हिमाचल के साथ भी सीमा लग रहा है। तो उत्तरकाशी ज़िला में ही निर्माण किया जा रहा था। इसका कम से कम लोकेशन ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि चीन के साथ इसका बाउंड्री लगता है। ऊपर के जो ज़िले हैं उत्तराखंड के, जिसमें ये आपका उत्तरकाशी आ गया, चमोली आ गया और पिथौरागढ़, इन्हीं तीन डिस्ट्रिक्ट में सीमा जो है किससे लगता है, चीन के साथ सीमा साझा करते हैं, जिसमें उत्तरकाशी ज़िले में ये दुर्घटना देखने को मिली हमें। अगले टॉपिक पर चलते हैं। अगला टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके। अगला है कि केंद्र सरकार जो है वो आपका इनवाइट कर रही है क्रिटिकल मिनरल्स ब्लॉक के आवंटन के लिए। उसने बोली को बोला, बो, बोली लगाने के लिए बोला है। तो क्रिटिकल मिनरल्स जो होते हैं, ये आपको पता होगा कि मई 2023 में चर्चा में आया था, जब भारत सरकार ने कुछ मिनरल्स को 20 या 30 मिनरल्स को क्रिटिकल मिनरल्स के लिस्ट में घोषित किया था। 2020 यूपीएससी पीटी का सवाल है कि क्रिटिकल मिनरल्स निम्न में से कौन-कौन से हैं। तो इस तरह की चीज़ें पूछी जाती हैं। तो क्रिटिकल मिनरल को क्रिटिकल मिनरल क्यों कहा जाता है, खनिज में भी ये महत्वपूर्ण खनिज क्यों कहलाते हैं, यही आपसे पूछा जाएगा। किस प्रकार से देश की इकोनॉमी को, अर्थव्यवस्था को, सामरिक स्थिति को प्रभावित करते हैं ये, और कौन-कौन से मिनरल है भाई कि क्रिटिकल मिनरल में, तो ये चीज़ आपसे पूछा जाएगा। उसके बारे में मैं बता देता हूँ डिटेल में। आप महत्वपूर्ण खनिज क्या होते हैं। खनिज प्राकृतिक पदार्थ होते हैं, पता ही होगा आपको, जिनके कुछ रासायनिक और भौतिक गुण होते हैं। लेकिन महत्वपूर्ण खनिज किनको कहा जाता है? तो खनिज में तो सोना, चांदी, तांबा ये सब आ गया, लेकिन महत्वपूर्ण खनिज वो खनिज होते हैं जो देश के, देखिए अगला इनका एक डेफिनेशन, महत्वपूर्ण खनिज वे खनिज होते हैं जो आर्थिक विकास के साथ साथ राष्ट्रीय सुरक्षा, नेशनल सिक्योरिटी के लिए आवश्यक होते हैं। वो ये शब्द जरूर जोड़ना है जब भी आप इससे जुड़े हुए चीज़ों का आंसर राइटिंग वगैरह करते हैं। तो महत्वपूर्ण खनिज उन खनिजों कहा जाता है जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ साथ नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी ज़रूरी होता है, सामरिक स्थिति के लिए भी ज़रूरी होता है, स्ट्रेटजिक रूप से हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं वो। इन खनिजों की उपलब्धता कमी या कुछ भौगोलिक स्थान निष्कर्षण या प्रसंस्करण की एकाग्रता से आपूर्ति श्रृंखला कमजोरियां, यहाँ तक कि आपूर्ति में व्यवधान भी हो सकता है। और इन खनिजों का नाम कौन कौन से, तो देखिए यहाँ पर कि खान मंत्रालय विशेषज्ञ समिति ने, खान मंत्रालय की विशेषज्ञ समिति ने भारत के लिए 30 महत्वपूर्ण खनिजों के समूह की पहचान की है। इसमें से मुझे भी पता है 30 के 30 आपको ध्यान में नहीं रखना है, लेकिन मुख्य मुख्य जो है उनको तो ध्यान में रख सकते हैं ना। एक ध्यान में होना चाहिए कि भाई इनमें से कौन कौन से मैं छांट सकूं जो क्या हो सकते हैं, स्ट्रेटेजिक रूप से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। Antimony, beryllium, bismuth, cobalt, copper, gallium, germanium, graphite, hafnium, indium, lithium, molybdenum, niobium, nickel, PGI, phosphorus, potash, RE, rhenium, silicon, strontium, tantalum, thorium, tin, titanium, tungsten, vanadium, zirconium व सिलेनियम व कैडमियम शामिल हैं। बहुत सारे के अंत में मियम मियम लगा हुआ था। मैं ये क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, इसमें से देखिए कुछ कुछ जो है जैसे फॉस्फोरस है, है ना, निकेल है, सिलिकॉन है, ये सब तो ध्यान में रख ही सकते हैं, ग्रेफाइट है, जर्मेनियम है, एंटीमनी है, पोटास, ये भी ध्यान में रखना है आपको। ये सब कुछ ऐसे चीज़ें हैं जैसे टिन, ये सब क्या है, टंगस्टन, ये सब क्या है, स्ट्रेटजिक रूप से हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। और किसने डिसाइड किया, तो खान मंत्रालय के विशेषज्ञ समूह ने इसको डिसाइड किया है। आगे देखते हैं और भी चीज़ें इसमें बताना मुझे आपको किस प्रकार से इंपॉर्टेंट होते हैं वगैरह वगैरह। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आगे देखिए महत्वपूर्ण खनिजों की घोषणा, ये गतिशील प्रक्रिया है और यह समय के साथ नई प्रौद्योगिकी, बाजार की गतिशीलता, भू राजनीतिक विचारों को उभरने के साथ विकसित हो रहा है। जियोपॉलिटिक्स को देखते हुए, नई नई टेक्नोलॉजी को देखते हुए इन चीज़ों पर जोर बढ़ रहा है कि भाई कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे लिए ज़रूरी हैं। जैसे सिलिकॉन जो है ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, कल को माइक्रो प्रोसेसर बनाएंगे या इलेक्ट्रॉनिक उत्पादों का हमारे हमारे यहाँ चलन बढ़ेगा, उसके लिए ज़रूरी है। लिथियम क्यों ज़रूरी है, बैटरी निर्माण के लिए लिथियम ज़रूरी है, नहीं तो हम फिर से दूसरे देश पर हमारी निर्भरता बढ़ जाएगी, इसलिए ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं हमारे लिए। अमेरिका ने राष्ट्रीय सुरक्षा या आर्थिक विकास में उनकी भूमिका के मद्देनजर 50 खनिजों को महत्वपूर्ण घोषित किया हुआ। अमेरिका ने 50 को किया हुआ है, जापान ने 31 को किया हुआ है, यूके ने 18 को किया हुआ है, यूरोपीय संघ ने 34, कनाडा ने 31, भारत ने 30 खनिजों की पहचान करके घोषित कर दिया है कि ये हमारे लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और क्या करना है, खान मंत्रालय ने महत्वपूर्ण खनिजों के लिए उत्कृष्टता केंद्र के निर्माण में भी सीमित समिति से सिफारिश की है। और अगला क्या है, भारत के महत्वपूर्ण खनिज का महत्व क्या है। अब यहीं से सवाल आपसे पूछा जाएगा कि भाई साहब ये बताओ, सब तो बता दिया, महत्व क्या है इसका। पहला महत्व आर्थिक विकास, हाईटेक इलेक्ट्रॉनिक्स, कितनी सारी चीज़ मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स में गिना है आपको, जैसे कॉपर का उपयोग भी किया जाता है, कोबाल्ट का उपयोग भी किया जाता है, सिलिकॉन का उपयोग भी किया जाता है, किसमें, तो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में लिथियम का भी उपयोग उपयोग किया जाता है।
दूरसंचार, परिवहन और रक्षा जैसे उद्योग इन खनिजों बहुत अधिक निर्भर हैं। इसके अतिरिक्त महत्वपूर्ण खनिज सौर पैनल, पवन टरबाइन, बैटरी और इलेक्ट्रिक वाहनों जैसी हरित प्रौद्योगिकी के लिए भी आवश्यक होता है। कौन से खनिज? तो जो आपका स्ट्रेटजिक रूप से इंपॉर्टेंट खनिज है उनकी बात हो रहा है। इस क्षेत्र भारत के महत्वपूर्ण घरेलू मांग व क्षमता को देखते हुए उनकी वृद्धि से रोजगार सृजन, आय सृजन और नवाचार को बढ़ावा मिल सकता है। राष्ट्रीय सुरक्षा, ये खनिज रक्षा, एरोस्पेस, अंतरिक्ष में परमाणु अंतरिक्ष अनुप्रयोग के लिए भी महत्वपूर्ण है, जिससे चरम स्थितियों का सामना करने, जटिल कार्य करने में उच्च सक्षम, उच्च गुणवत्ता और विश्वसनीय सामग्री के उपयोग की आवश्यकता होती है। जो हम हाई टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो उस टेक्नोलॉजी का निर्माण हम किसकी मदद से करेंगे? तो इन खनिजों की मदद से ही करेंगे। और अगर ये हम इनकी पहचान नहीं करेंगे, अंधाधुंध तरीके से इसको बाहर भेजते रहेंगे, तो दूसरे देश तो मजबूत हो जाएंगे, हम अपना घर क्या कर लेंगे, कमज़ोर कर लेंगे। इसलिए अब जब ये सारे खनिजों को हमने लिस्टेड कर दिया है, तब इसके बाहर भेजने, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर सरकार की थोड़ी सी निगाह होगी कि किन चीज़ों का इंपोर्ट कर रहे हैं, किन चीज़ों का एक्सपोर्ट कर रहे हैं। पर्यावरणीय स्थिरता, वे स्वच्छ ऊर्जा व कार्बन आ, कम कार्बन अर्थव्यवस्था की ओर संक्रमण का अभिन्न अंग है, जो जीवाश्म ईंधन, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन पर भारत की निर्भरता को कम करने में सक्षम बनाते हैं। 2030 तक 450 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता प्राप्त करने के प्रतिबद्धता के साथ ये खनिज हमारे लिए क्या हो जाएंगे, इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को भी बढ़ावा देंगे ये खनिज कहीं ना कहीं। और इससे क्या होगा, आने वाले समय में मान लीजिए अमेरिका के पास, कनाडा के पास यूरेनियम का भंडार है, हमारे पास लिथियम का भंडार होगा, तो हम बोलेंगे भाई साहब यूरेनियम दो, लिथियम लो, एक हाथ से दो, एक हाथ से लो। तो ये सब चीज़ें भी क्या न क्या क्या करेंगी, तो आने वाले समय में हमारे लिए जो स्ट्रेटजी रूप से इंपॉर्टेंट हमने खनिज घोषित किया है वो मददगार साबित होंगी, अंतर्राष्ट्रीय संबंध बनाने में भी, इकोनॉमी के लिए भी, पर्यावरण के लिए भी, रक्षा के लिए भी, सामरिक दृष्टिकोण से भी ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगले टॉपिक पर चलते हैं। अगला टॉपिक अपने पड़ोस से संबंधित है। क्या है वो? तो सी गार्जियन तीन बायलैटरल नेवी एक्सरसाइज हो रहा है। किसके किसके बीच में हो रहा है भाई? तो ये पाकिस्तान और किसके बीच में? पाकिस्तान और चीन के बीच में हो रहा है। नॉर्दर्न अरेबियन सी में हो रहा है, यानी कि उत्तरी अरब सागर में हो रहा है ये। पाकिस्तान के समीप पाकिस्तान और चाइना की नेवी जो है वो एक्सरसाइज कर रही है, अभ्यास कर रही है। कब कर रही है? तो टाइमिंग बड़ा ही महत्वपूर्ण है। जब भारत में भारत और अमेरिका का दो प्लस दो ministerial dialogue, two plus two मंत्रियों की बैठक जो होती है, जिसमें रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री दोनों देश के बैठकर भाग लेते हैं, तो उसी समय में ये चीज़ हो रहा है। ग्यारह से सत्रह नवंबर तक ये एक्सरसाइज हो रहा है। तो आपको मुझे बस ये बताना था कि ये एक्सरसाइज हो रहा है, क्योंकि पीटी फैक्ट में ये पूछा जाता है। सी गार्जियन, सी गार्जियन इसका नाम है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जरूर ध्यान रखिएगा इसको। सी गार्जियन इसका नाम है, पीटी के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट था ये। अगला चलते bihar special में देखते हैं क्या है आज आपके लिए। देखिए bihar की दुर्गा सिंह ने अंडर एटीन दौर में जीता है स्वर्ण पदक। तो पहली बात तो अंडर एटीन दौर में जीता है, bihar की रहने वाली दुर्गा सिंह नाम है इनका। सात नवंबर दो हज़ार तेईस को bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक सह मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविंद्रन शंकरन ने बताया कि तमिलनाडु के कोयम्बटूर में चल रहे अड़तीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में bihar के गोपालगंज जिला हो गया इनका। दुर्गा सिंह ने अंडर 18 दौड़ प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है। इसको जरूर ध्यान में रखिए। कहाँ पर यह प्रतियोगिता चल रहा था? तमिलनाडु राज्य में कोयम्बटूर शहर में। अड़तीसवां थर्टी एट था नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 ईस्वी। Bihar के गोपालगंज जिले की दुर्गा सिंह ने अंडर 18 में स्वर्ण पदक जीता है। सब सारा कुछ मैंने घेर दिया जो पीटी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। गौरतलब है कि तमिलनाडु के कोयम्बटूर में 7 से 8 नवंबर तक अड़तीसवीं नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया गया है। दुर्गा सिंह ने अंडर 18 आयु वर्ग में 1500 मीटर दौड़ प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतकर Bihar के लिए पदकों का खाता खोल दिया है। दुर्गा सिंह ने 1500 मीटर की दौड़ 4 मिनट 38 सेकंड और अड़तीस, उनतीस मिनट में पूरी की और पदक जीत लिया है। दुर्गा सिंह ने यह उपलब्धि अंतर्राष्ट्रीय कोच एवं फिजिकल एक्सपर्ट राकेश सिंह के ट्रेनिंग और मार्गदर्शन हासिल की। तो ये कोच हैं इनके और ये रही दुर्गा सिंह जी, देखिए बीच में खड़ी हैं लंबी सी, तो ये अपने Bihar की हैं। तो चलिए इनके नाम पर गर्व कीजिए थोड़ा सा, बहुत अच्छा काम किया इन्होंने। और आज का news paper discussion यहीं तक रखते हैं और एनसीईआरटी वगैरह का भी वीडियो आपको मिलेगा आज। ओके ठीक है, thank you so much आप सभी का कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।